नमस्कार दोस्तो, मेरा नाम है dr. नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिसकस करेंगे कि सिलिडिन टेबलेट का उपयोग किन कंडीशन्स में किया जाता है, सिलिडिन टेबलेट को कैसे लेना चाहिए, और सिलिडिन टेबलेट की वज़ज़ से क्या साइड उटक्स हो सकते हैं, और यह भी डिसकस करेंगे कि सिलिडिन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए। सिलिडिन एक ब्रैंड नेम है। सिलिडिन टैबलेट के अंदर सॉल्ट कंपोजिशन सिलनीडिपाइन होता है। सिलिडिन टैबलेट 5MG, 10MG वब 20MG की स्ट्रेंथ में अवेलेबल है। सिलिडिन टैबलेट का उप्योग हाइपरटेंशन होने पर किया जाता है। यानि जिन व्यक्तियों का ब्लड प्रेशर अधिक रहता है। क्योंकि लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वज़ा से किड्मी फेलियर, हार्ट फेलियर, दिल का दौरा पढ़ने का और लकवा लगने का जोखिम अधिक हो जाता है। इसके अलावा लंबे समय तक ब्लड प्रेशर अधिक रहने की वज़ा से आखों की ब्लड वेसल भी डैमेज हो सकती है और आखों की देखने की दृष्टी कम हो सकती है. एक नॉर्मल व्यक्ती का ब्लड प्रेशर 120-80 होता है. अगर किसी व्यक्ती का ब्लड प्रेशर उपर वाला 140 से ज्यादा और नीचे वाला 90 से ज्यादा है, तो हम कह सकते हैं कि उस व्यक्ती का ब्लड प्रेशर ज्यादा है. Side Effects की बात करे तो वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Siliden Tablet की वज़ा से कोई Side Effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Siliden Tablet की वज़ा से कुछ Side Effects हो सकते हैं जैसे चक्कर आना, चहरे का लाल होना, सिरदर्ध होना, बलड प्रेशर ज्यादा कम होना, आखों में दर्ध होना, हाथों व पैरों में सूजन होना, दिल की धरकन का तेज होना, घबराहट होना, बार बार पेशाब आना, शरीर में ठकान व कमजोरी होना, उल्टी आना, उल् दस्त होना और तवचा पर रैशेस वखुजरी होना आदी साइड इफेक्ट सिलिडिन टैबलेट की वज़ा से हो सकते हैं अब हम दिसकस करेंगे कि सिलिडिन टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है सिलिडिन टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है आम तोर पर 18 साल से अधिक उम्र के ज्यादा तर व्यक्तियों को डॉक्टर सिलिडिन 5-MG से लेकर सिलिडिन 10-MG टैबलेट को दिन में एक ही बार लेने की सला देते हैं। और बीमारी की गंभीरता ज्यादा होने पर डॉक्टर डोज को बढ़ा कर सिलिडिन 20-MG टैबलेट को भी दिन में एक बार लेने की सला दे सकते हैं। सिलिडिन टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको सिलिडिन टैबलेट को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि सिलिडिन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सामधानिया रखनी चाहिए। सिलिडिन टैबलेट को डॉक्तर की सला के बिना अपनी मर्जी से लेना बंद नहीं करना चाहिए। क्योंकि सिलिडिन टैबलेट को एकदम से बंद कर देने से एंजाइना होने का जोखिम अधिक हो जाता है। एंजाइना होने पर रिदय तक ब्लड का सर्कुलेशन कम हो जाता है, जिसकी वज़ह से छाती में दर्थ होने लग जाता है। ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में करने के लिए आपको सिलिडिन टैबलेट के साथ साथ नमक का सेवन कम करना चाहिए। स्मोकिंग नहीं करनी चाहिए। और अगर आपके शरीर का वजन ज्यादा है, तो शरीर के वजन को कम करना चाहिए। इसके अलावा ब्लड प्रेशर को अच्छी तरह से नियंत्रण में लाने के लिए आपको रेगुलर एक्सरसाइस करनी चाहिए। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं के लिए सिलिदिन टैबलेट का सेवन करना सुरक्षित्वर रेकमेंडेड नहीं है। सिलिटिन टैबलेट मा के गर्ब में पल रहे बच्चे को नुकसान पहुँचा सकती है। और स्तनपान करा रही महिलाओं में सिलिटिन टैबलेट मा के दूद के जरीए बच्चे तक पहुँच सकती है। और दूत पीने वाले बच्चे में साइड इफेक्स पैदा कर सकती है। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को सिलिटिन टैबलेट को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका सिलिटिन टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।